पूरा गणित किया है आपको बता दे राज कपूर सहाब हमेशा से ही नंबर्स में और अंध विश्वास में काफी बिलीव करते थे इसलिए वो हमेशा आठ नंबर से जो उनका अबसेशन है हमने कई बार उनकी फिल्मों की रिलीज देट के साथ ही देखा है और 1 प्लस 7 इस इकूल टू 8 इसी लिए 17 तारिक को खास माना गया है और आलिया भट भी रनबीर कपूर के दादाजी के इस विश्वास में अपना विश्वास रखती है इसी वज़़ से 17 तारिक को रनबीर कपूर और आलिया भट शादी के बंधन में बनने वाले हैं ये तो माज़रा है कि आखिरकार 17 तारीकों ये दोनों कपल शादी क्यों कर रहे हैं लेकिन आपको बता दू एक चीज और खास होने वाली है ये उसी जगा पर शादी करने वाले हैं जहां रनवीर के पैरेंट्स यानि मीतो कपूर और रिशी कपूर ने शादी की थी ये 1980 में उसी जगा पर आलिया भट और अग्वीर कपूर भी शादी के साथ फेरी लेंगे और अपने प्यार को एक नया नाम देंगे और शादी के बंधन में बन जाएंगे इनके जो वेडिंग फेस्टिविटीज है जो रिचुवल्स है जो सेरमनीज है वो 14 अप्रैल से शुरू हो जाएगी बात अगर इनके मेहंदी हल्दी और संगीत की की जाए तो उसमें पूरे कपूर खांदान के साथ-साथ भट परिवार भी नज़र आएगा और इंडस्री से कुछ चुनिंदा लोगों को ही इन्वाइट किया गया है हमने बीते दिनों आपको बताया था कि किस तरह से रिनवीर कपूर की जो बैचलर्स पार्टी होने वाली है उसमें कौन-कौन से स्रिदारे शामिल होने वाले है वहीं हम आपको ये बताने कि आलिय लभट को वेकेशन्स मनाते हुए स्कॉट किया गया है और अंदाजा यहां तक लगाया जा रहा है कि इनकी शादी में जो डिजाइनर आउटफिट है वो या तो मनीश मलहूत्रा की तरफ से आने वाले हैं या फिर सब्यसाच्ची की तरफ से तो हमने आपको बताया कि आख अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्स्राइब करें और हाँ बेल आइकन को दमाना ना भूलें ताकि आप तक वीडियो का नोटिफिकेशन पहुंचता रहे देखते रहिए इंडिया न्यूज एंटरेटिन्मेंट